नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। सुर्खियों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप रोजगार से जुड़े समाचार से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल जीओवी पीवीटी को जरूर सब्सक्राइब करें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के शाम तक की खबरों की सुर्खियों की ओर। अट्ठाईस March से शुरू हो जाएगी DELED कोर्स में दाखिले के लिए रजिस्ट्रेशन। शिक्षकों की कमी में Bihar अव्वल नंबर पर। Bihar कैडर के इस आईएएस ने बनाया अनोखा app. सौ नए निजी सैनिक स्कूलों की स्थापना को मिली मंजूरी। भीषण गर्मी ने बढ़ाई लोगों की चिंता। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। 28 March से शुरू हो जाएगी DELED कोर्स में दाखिले के लिए रजिस्ट्रेशन। अगर आप भी DELED में दाखिले के लिए इच्छुक हैं तो आपके लिए ये खबर अहम हो सकती है। आपको बता दें कि Bihar DELED कोर्स में एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया की तारीख घोषित कर दी गई। DELED कोर्स में एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया 28 March यानी कल से शुरू हो जाएगी। अंतिम तारीख 8 अप्रैल है। रजिस्ट्रेशन शुल्क चार सौ रुपया लिया जाएगा। मालूम हो कि यह एडमिशन DELED कोर्स शैक्षणिक सत्र दो हजार इक्कीस तेईस के लिए लिया जा रहा है। इसके लिए Bihar स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड ने रजिस्ट्रेशन फॉर्म छब्बीस March से Bihar board online dot com पर उपलब्ध भी करवा दिया है। शिक्षकों की कमी में Bihar अव्वल नंबर पर। शिक्षा के विकास के लिए आए दिन नई नई रणनीतियां बनती है, नए नए और बड़े बड़े भवन बनाए जाते हैं, लेकिन फिर भी Bihar की शिक्षा व्यवस्था बदहाल है। आए दिन शिक्षक अभ्यर्थी भी शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया को लेकर आक्रोशित रहते हैं और ऐसा भी नहीं है कि शिक्षकों की नियुक्ति नहीं हो रही है, लेकिन फिर भी राज्य में शिक्षकों की कमी में Bihar अव्वल नंबर पर है। आपको बता दें कि Bihar में इस समय शिक्षकों के दो लाख पचहत्तर हजार पद रिक्त हैं। Bihar के बाद उत्तर प्रदेश में शिक्षकों की सबसे ज्यादा कमी है। यूपी में फिलहाल दो लाख सत्रह हजार शिक्षकों की कमी है। इसके साथ ही Bihar शिक्षकों की कमी में अव्वल नंबर पर है। इस दिन जारी हो सकते हैं मैट्रिक के रिजल्ट। Bihar बोर्ड ने इंटर की परीक्षा का परिणाम रिकॉर्ड समय पर जारी कर दिया है। वहीं दसवीं के परिणाम भी Bihar बोर्ड जल्द जारी करने की कोशिश में है। वहीं खबर यह भी है कि Bihar विद्यालय परीक्षा समिति मैट्रिक परीक्षा 2022 का रिजल्ट उनतीस March को जारी कर सकता है। मैट्रिक की कॉपियों की जांच की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। फिलहाल टॉपर्स वेरिफिकेशन का प्रोसेस शुरू हो गया है। इसको लेकर सभी जिलों के टॉपर्स की कॉपियां मंगवाई गई हैं। वहीं टॉपर्स को बुलवाकर Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के कार्यालय में एक्सपर्ट उनका इंटरव्यू ले रहे हैं। साथ ही साथ हैंड राइटिंग की मिलान भी कराई जा रही है। दो अप्रैल को Chaitra Navratri का होगा शुभारंभ। चैत्र महीना मनाए जाने वाला नवरात्रि की तैयारी जोर शोर से चल रही है। चैत्र शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा को दो अप्रैल को Chaitra Navratri का शुभारंभ होगा। इस बार नवरात्र नौ दिनों का होगा। नवरात्रि की तैयारियां मंदिरों में जोर शोर से चल रही है। वहीं रामनवमी दस अप्रैल को होगी। नौ दिनों तक मां की पूजा का बेहतर योग है। ग्यारह अप्रैल को दशमी पूजा के साथ ही Chaitra Navratri का समापन होगा। भीषण गर्मी ने बढ़ाई लोगों की चिंता। March महीने में ही जून जुलाई जैसी गर्मी ने लोगों की हालत खस्ता कर दी है। Bihar में भीषण गर्मी ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है। प्रदेश के ऐसे दस से अधिक जिले हैं जहां तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में कई जिलों का तापमान चालीस डिग्री के पार हो चला है। मौसम विभाग की माने तो उत्तर Bihar में अगले पांच दिनों में भीषण गर्मी पड़ सकती है। फिलहाल प्रदेश में दिन का अधिकतम तापमान अड़तीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया जा रहा है। वहीं रात का अधिकतम तापमान बाईस से तेईस डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया जा रहा है।
इन दिनों आपका बैंक जाना होगा व्यर्थ। अगर आप Bihar में हैं और बैंक से जुड़े काम करवाने के लिए बैंक जा रहे हैं तो आपका बैंक जाना बेकार हो जाएगा, क्योंकि आपको बता दें कि बैंक 27, 28 और 29 तीन दिन बंद रहेंगे। इस दौरान आपका बैंक से जुड़ा हुआ कोई भी काम नहीं हो पाएगा। दरअसल बैंक के निजीकरण और अन्य सरकारी फैसलों के विरोध में कई कर्मचारी यूनियन हड़ताल पर है। वहीं लगातार इतने दिनों तक बंद रहने से आम लोगों को कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ रहा है। उनतीस March हड़ताल का आखिरी दिन होगा। इसके बाद 30 March को पुनः बैंक अपने निर्धारित समय पर खुलेंगे। विधानसभा अध्यक्ष और मंत्री के सवाल जवाब पर ठहाकों से गूंजा पूरा सदन। Bihar विधानसभा का बजट सत्र चालू है। इस दरमियान रोज कोई ना कोई मुद्दा सदन में उठकर आता ही है। इसी बीच बीते दिन सदन में सहकारिता विभाग के प्रभारी मंत्री प्रमोद कुमार लपेटे में आ गए। दरअसल राजद विधायक समीर महासेठ ने अपार्टमेंट सोसाइटी निबंधन को लेकर ध्यानाकर्षण लाया था। प्रभारी मंत्री प्रमोद कुमार ने सरकार की तरफ से जवाब दिया। इस दौरान ही मंत्री जी फंस गए। अध्यक्ष विजय सिन्हा ने मंत्री प्रमोद कुमार से पूछा कि आप फ्लैट में रहते नहीं, अपार्टमेंट बनाते हैं। इस पर मंत्री ने कहा, हुजूर हम अपार्टमेंट बनाते नहीं, फ्लैट में रहते हैं। इसके बाद विधानसभा अध्यक्ष और मंत्री के सवाल जवाब पर पूरा सदन ठहाकों से गूंज उठा। लोजपा के Anant Kumar Gupta हुए JDU में शामिल। सत्ता पक्ष की पार्टी JDU का दायरा एक बार फिर बढ़ा है। लोजपा नेता Anant Kumar Gupta बीते दिन अपने समर्थकों के साथ JDU में शामिल हो गए। लोजपा व्यावसायिक प्रकोष्ठ के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष Anant Kumar Gupta ने JDU संसदीय बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा के पटना आवास पर कई लोगों के सामने JDU में शामिल होने की घोषणा की। इसके बाद Anant Kumar Gupta को उपेंद्र कुशवाहा ने JDU की सदस्यता दिलवाई। Anant Kumar Gupta ने कहा कि स्वर्गीय रामविलास पासवान के स्वर्गवास के बाद चिराग पासवान के तानाशाही विचारधारा की वजह से उनकी पार्टी और परिवार का ये हश्र हुआ और सभी पार्टी छोड़कर जा रहे हैं। Bihar कैडर के इस आईएएस ने बनाया अनोखा app. Bihar cadre के आईएएस और गोपालगंज के डीएम डॉक्टर नवल किशोर चौधरी ने एक अनोखा app बनाया है, जिससे वो गोपालगंज के लोगों की मदद कर सकते हैं। उनका app बनाने के इस विजन को सबका सहयोग भी मिल रहा है। दरअसल गोपालगंज का गौरव app पर आए प्रस्तावों में पांच को जिलाधिकारी डॉक्टर नवल किशोर चौधरी ने स्वीकृति दे दी है। इसमें सबसे बड़ा प्रस्ताव यह है कि गोपालगंज के गौरव जिले के बच्चों को साइबर सिक्योरिटी का पाठ पढ़ाएंगे। डीआरडीओ के अधिकारी आमोद कुमार बच्चों को साइबर सिक्योरिटी के साथ ही एसटीईएम education और वैज्ञानिक शिक्षा देंगे। Bihar विधान परिषद चुनाव को लेकर भाजपा ने बनाई रणनीति। प्रदेश मुख्यालय में Bihar भाजपा की उच्चस्तरीय बैठक की गई। भाजपा की हाई लेवल मीटिंग में कई टास्क भी दिए गए। इस मीटिंग में पार्टी के विधान परिषद चुनाव और बोचहा विधानसभा उपचुनाव की तैयारियों पर भी एक्शन प्लान तैयार किया गया। मालूम हो कि Bihar विधानसभा परिषद के 24 सीटों पर 4 अप्रैल को चुनाव होना है। साथ ही 23 अप्रैल को गृहमंत्री अमित शाह के दौरे के मद्देनजर भी भाजपा दफ्तर में उच्च स्तरीय बैठक हुई। मालूम हो कि मुकेश सहनी की पार्टी के तीन विधायक का भाजपा में शामिल होने के बाद से भाजपा Bihar की सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है।
Rabri Devi ने कहा, nitish ji गए तो प्रधानमंत्री के गोरे पर गिर गए। उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ के शपथ ग्रहण समारोह में पहुंचे नीतीश कुमार ने जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अभिनंदन किया, उस वक्त की तस्वीर कैमरे में कैद हुई और देखते ही देखते सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, जिसके बाद विपक्ष नीतीश कुमार को लपेटे में ले चुका है। इसी बीच एक बार फिर से पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi ने उन्होंने महंगाई को लेकर के सरकार पर निशाना तो साधा ही, वहीं सीएम नीतीश कुमार के योगी आदित्यनाथ के शपथ ग्रहण में जाने पर भी बीते दिन तंज कसा है। Rabri Devi ने कहा कि nitish ji गए तो प्रधानमंत्री के गोरे पर गिर गए, उन लोगों का कुछ मजबूरी होगा, कुछ यहाँ के सरकार का, कुछ वहां के सरकार का, कुछ मजबूरी होगा, क्या कीजिएगा। Bihar में भी उठी समान नागरिक संहिता लागू करने की मांग। Bihar में भी सभी धर्मों के लिए एक कानून का मुद्दा गरमाया हुआ है। समान नागरिक संहिता यानी Uniform Civil Code को लेकर लगातार सत्ता और विपक्ष वार पलटवार कर रहे हैं। दरअसल उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी के नेतृत्व में उत्तराखंड कैबिनेट में Uniform Civil Code को लागू करने वाला प्रस्ताव पास हो गया, जिसके बाद ये मुद्दा Bihar में भी गरमा रहा है। Bihar भाजपा के नेता उत्तराखंड सरकार के इस फैसले से बेहद खुश है, जिसके बाद इनका कहना है कि ये कानून Bihar में भी लागू किया जाना चाहिए। वहीं Uniform Civil Code का राजद और कांग्रेस ने विरोध किया है। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा कि ये सरकार का नहीं बल्कि आरएसएस का एजेंडा लागू किया जा रहा है। सौ नए निजी सैनिक स्कूलों की स्थापना को मिली मंजूरी। सैनिक बनने की इच्छा रखने वाले विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। मोदी सरकार ने देश में सैनिक स्कूल की स्थापना को लेकर बड़ा निर्णय लिया है। आपको बता दें कि इसके तहत अब देश में निजी भागीदारी में सैनिक स्कूलों की शुरुआत होगी। इस संदर्भ में रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सौ नए सैनिक स्कूल स्थापित करने के विजन के पीछे का उद्देश्य छात्रों को राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुरूप गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना है। केंद्र सरकार ने संसद में बताया कि सौ नए सैनिक स्कूल की स्थापना की मंजूरी दे दी गई है। हिंदी में किसने दी रामचरण और जूनियर एनटीआर को अपनी आवाज? एस एस राजमौली द्वारा निर्देशित फिल्म ट्रिपल आर को साउथ के दर्शकों ने नंबर वन बना दिया है। ये मूवी कई बाधाओं की वजह से लंबे समय से रिलीज नहीं हो पा रही थी। इसके बाद ट्रिपल आर शुक्रवार को रिलीज हुई, जिसके बाद इस मूवी ने रिकॉर्ड कायम कर दिया। इस मूवी को हिंदी में डब भी किया गया। हालांकि हिंदी में ये मूवी कुछ खास नहीं कर पाई। अगर आपने भी इस मूवी को हिंदी में देखा है तो आपको पता है कि इस फिल्म का मुख्य किरदार रामचरण और जूनियर एनटीआर को अपनी आवाज किसने दी है। दरअसल ट्रिपल आर में जूनियर एनटीआर और रामचरण ने खुद ही हिंदी में डबिंग की है। कल होगा लखनऊ सुपर जायंट्स बनाम गुजरात टाइटंस आईपीएल का पहला मुकाबला। आईपीएल 15 से जुड़ी दो नई फ्रेंचाइजी लखनऊ सुपर जायंट्स और गुजरात टाइटंस के बीच इस लीग का पहला मुकाबला कल यानी 28 March को होने वाला है, जहां लखनऊ सुपर जायंट्स की कप्तानी भारतीय टीम के ओपनर केएल राहुल के हाथों में है। वहीं गुजरात टाइटंस की कप्तानी भारतीय टीम के ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या के हाथों में है। मैच शाम सात बजकर तीस मिनट में शुरू हो जाएगा। लखनऊ सुपर जायंट्स और गुजरात टाइटंस के बीच ये मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाना है। ये दोनों ही टीम इस सीजन में नई है। ऐसे में इन दोनों के बीच का मुकाबला देखने के लिए फैंस काफी उत्सुक हैं कि आखिर दोनों में से कौन सी टीम का पलड़ा भारी है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, क्या Bihar में भी आपके अनुसार सभी धर्मों के लिए एक कानून बनना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।